नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। ये है बिहार 2024-25 का complete बजट है। ये बजट के most important facts हैं बिहार 2024-25 के, जो कि bpsc की आने वाली परीक्षा के लिए बेहद जरूरी हो सकते हैं, bihar si के लिए हो सकते हैं, और प्लस बिहार के जितने भी एग्जाम्स आने वाले हैं उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत जरूरी हो सकता है। bihar budget 2024-25 के most important वो सारे फैक्ट जो एग्जाम में जिनसे क्वेश्चन डायरेक्टली इनडायरेक्टली बन सकते हैं, सारी चीजें डिटेल एनालिसिस करी गई है और उतना ही लिया गया है जितना एग्जाम के लिए रेलेवेंट है। फालतू चीजें कुछ भी नहीं है, सिर्फ उतना है जितना एग्जाम के लिए जरूरी है bihar budget 2024-25 के पॉइंट्स पढ़ना। ठीक है, इस वीडियो को पूरा देख डालिए। बाकी 70th bpsc की अगर आपको अभी से भी सिलेक्शन की तैयारी करनी है, सिर्फ कट ऑफ निकालने वाली, देखिए प्री में क्या होता है, स्टेट पीसीएस जैसे bpsc है उसका पीटी आपको सिर्फ किसी तरह कट ऑफ क्लियर करना है, पीटी में टॉप नहीं करना है। ठीक है, क्योंकि जो रैंकिंग होती है, जो भी पोस्ट मिलेगी आपको उसमें, वो मेंस प्लस इंटरव्यू के मार्क्स टोटल करके मेंस प्लस इंटरव्यू के बेसिस पे होती है। पीटी क्या है, सिर्फ एक एलिमिनेशन स्टेज है, सिर्फ इसका आपको कट ऑफ क्लियर करना है। bpsc में study for civil services rank 1 rank 2 तक जा चुकी है, बाकायदा जो है मेरे पॉडकास्ट वगैरह भी हैं, आप देख सकते हैं। study for civil services के जो है हमारे प्लेलिस्ट वाली लिस्ट में bpsc के कई सारे toppers study for civil services से निकल चुके हैं। 70th bpsc में अगर आपको सिर्फ और सिर्फ इतने जितना भी टाइम बचा हुआ है उसमें कट ऑफ निकालने वाली तैयारी करनी है तो bpsc का selection material study for civil services का 70th bpsc का प्लस पेड क्विज और टेस्ट सीरीज, ये तीनों चीजें कर लें, पढ़ाई कर लें। Selection material plus paid group के जो एक्सक्लूसिवली रिकॉर्डेड वीडियोस हैं प्लस जो है पेड क्विज पूरी लगा डालें, टेस्ट सीरीज जरूर लगा लीजिएगा। देखिए test series study for civil services एकदम fresh, exam oriented, latest trend pattern के हिसाब से बनाता है। बाकी आप किसी भी कोचिंग की टेस्ट सीरीज ले लें, वो लोग सिर्फ और सिर्फ पीवाईक्यू वगैरह को टेस्ट सीरीज के फॉर्म में देते हैं। study for civil services हर बार एग्जाम की डिमांड के हिसाब से लेटेस्ट ट्रेंड पैटर्न को फॉलो करते हुए ऑफिशियल सिलेबस प्लस पीवाईक्यू के हिसाब से जो लेटेस्ट ट्रेंड चल रहा है उसके हिसाब से हर बार फ्रेश टेस्ट सीरीज जो है हम देते हैं आपको। bpsc के सिलेबस को तीन आयाम पे हम खत्म करते हैं। पहला है selection material plus paid group के रिकॉर्डेड वीडियोस जो एक्सक्लूसिवली पेड ग्रुप वालों को दिए जाएंगे। दूसरा है पेड क्विज, पूरे सिलेबस के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की वहां प्रैक्टिस कराते हैं, लेकिन इसमें इजी टू मॉडरेट होती है। और प्लस पूरे सिलेबस के easy to moderate, tough, analytical, conceptual, factual जैसे भी क्वेश्चन हो उसके लिए बाकायदा हमारी कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज बनती है, उसको जरूर आप लगा लीजिएगा। टेस्ट सीरीज का जो है पैकेज आपको हमारे ऐप में मिल सकता है, वहां पे टेस्ट सीरीज में जाइए, study for civil services का ऐप ज्वाइन करके इंस्टॉल करके टोटल वाला जो सिलेक्शन मटेरियल है वो भी आपको जो है मिल सकता है ऐप में। पेड क्विज के लिए आप हमारे नंबर पे कॉल करके पेड क्विज ज्वाइन कर सकते हैं या फिर हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें selection material, paid quiz, test series तीनों मिल सकता है एक साथ। तो bpsc 70th की सिर्फ कट ऑफ निकालने वाली तैयारी करनी है तो सिर्फ और सिर्फ study for civil services का selection material, paid quiz, test series और पेड ग्रुप के एक्सक्लूसिवली रिकॉर्डेड वीडियोस देख डालिए। पीवाईक्यू भी सिर्फ उतना पढ़ना है जितना हमने दिया हुआ है पेड ग्रुप में बस।
bpsc प्रीलिम्स के वीडियो क्लासेस में बिहार का बजट 2024-25 का हम लोग देख लेते हैं। इसकी मेजर highlights पहले और जो most important facts हैं इनको देख लेते हैं। दो क्वेश्चन तक आपके एग्जाम में प्रीलिम्स में इससे आ सकते हैं। बिहार सरकार ने 13 फरवरी 2024 को बजट पेश किया था 2024-25 के लिए। दो लाख अठहत्तर हजार सात सौ पच्चीस दशमलव सात दो करोड़ रुपए का बजट था। बिहार के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने बजट पेश करते हुए कहा था कि चालू वित्तीय वर्ष 2023-24 में राज्य में 2.5 करोड़ लोग गरीबी रेखा से बाहर आए हैं। 2023-24 में राज्य ने दस दशमलव छह चार प्रतिशत की विकास दर दर्ज की है। बजट में शिक्षा, ग्रामीण विकास, समाज कल्याण, ग्रामीण कार्य, स्वास्थ्य क्षेत्र पर सबसे ज्यादा फोकस किया गया है। वित्त वर्ष 2024-25 का कुल व्यय बजट अनुमान दो लाख अठहत्तर हजार सात सौ पच्चीस दशमलव सात दो करोड़ रुपए, जो वित्तीय वर्ष 2023-24 के बजट अनुमान से कितना ज्यादा है, सोलह हजार आठ सौ चालीस दशमलव सात तीन दो करोड़ रुपए ज्यादा है। वित्तीय वर्ष 2024-25 में स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर और कमिटेड एक्सपेंडिचर जो होता है, एस्टेब्लिशमेंट एंड कमिटमेंट एक्सपेंडिचर जो होता है, इसका बजट अनुमान रखा गया एक लाख अठहत्तर हजार सात सौ छह करोड़ रुपए, जो वित्तीय वर्ष 2023-24 की तुल-, तुलना में सोलह हजार करोड़ रुपए अधिक है। सोलह हजार आठ सौ पचास दशमलव, ये चार दो करोड़ रुपए अधिक है। स्कीम का अनुमान वित्तीय वर्ष 2024-25 में स्कीम एलोकेशन जो है कितना किया गया है, स्कीम परिव्यय, स्कीम एस्टिमेट किया गया है एक लाख करोड़ रुपए। सुशासन के कार्यक्रम 2020-25 के अंतर्गत आत्मनिर्भर बिहार के लिए सात निश्चय टू पॉइंट जीरो जो चल रहा है, सात निश्चय टू पॉइंट ओ की अवधि है 2020 से 2025 तक। वित्तीय वर्ष 2024-25 में विभिन्न विभागों के अंतर्गत कुल बजट प्रावधान 5040 करोड़ रुपए किया गया है। वित्तीय वर्ष 2024-25 में राजस्व व्यय यानी कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर दो लाख पच्चीस हजार छह सौ छिहत्तर दशमलव नौ नौ करोड़ रुपए अनुमानित किया गया है, जो पिछले साल की तुलना में सत्रह हजार आठ सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए अधिक है। 2024-25 में कुल पूंजीगत व्यय यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर तिरपन हजार अड़तालीस दशमलव सात दो करोड़ रुपए यहाँ पर एस्टिमेट किया गया है। राजस्व और पूंजीगत व्यय क्रमशः कितना आंका गया है, दो पच्चीस छह सौ छिहत्तर और तिरपन हजार अड़तालीस दशमलव सात दो करोड़ रुपए, जो कुल अनुमानित बजट का क्रमशः अस्सी दशमलव नौ सात प्रतिशत और उन्नीस दशमलव शून्य तीन प्रतिशत हिस्सा है।
तो जो बजट है उसमें रेवेन्यू रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का कितना हिस्सा है? लगभग इक्यासी परसेंट और लगभग उन्नीस परसेंट हिस्सा है कैपिटल एक्सपेंडिचर का। अब डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर कितना है और नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर कितना है? तो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर यहाँ पर किया जाएगा करीब तिरसठ दशमलव चार छः प्रतिशत और नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर किया जाएगा करीब छत्तीस दशमलव पाँच चार प्रतिशत। वित्तीय वर्ष 2024-25 में कुल राजस्व प्राप्ति कितनी अनुमानित की गई है? दो छब्बीस सात सौ अट्ठानवे दशमलव चार शून्य करोड़ रुपए अनुमानित की गई है रेवेन्यू रिसीट जो वित्तीय वर्ष की तुलना में, पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में चौदह हज़ार चार सौ इकहत्तर करोड़ रुपए अधिक है। तो इस तरीके से है आ, कुछ यहाँ पे और डेटा दिया हुआ है, थोड़ा सा चार्ट से आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा, इसको हम लोग देख लेते हैं। इस तरीके से इसको समझिए, ये बजट का साइज़ है दो अठहत्तर सात सौ पच्चीस दशमलव सात दो करोड़ रुपए, ये आपका टोटल बजट है। टोटली बिहार का बजट है दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए। इसको दो भागों में यहाँ पर बांटा, एक स्कीम एक्सपेंडिचर एक लाख करोड़ रुपए करीब, एक लाख करोड़ रुपए करीब इतना है, मतलब one zero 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 one nine six three crore rupees. और स्थापना और प्रतिबद्ध व्यय यानी कि स्टैब्लिशमेंट और कमिटमेंट एक्सपेंडिचर एक अठहत्तर सात सौ छः दशमलव शून्य नौ करोड़ रुपए, ये दो हिस्से हो गए इसके। अब प्रतिबद्ध व्यय को भी यहाँ पे इस तरीके से बांटा गया है, यानी कि जो कमिटमेंट एक्सपेंडिचर है उसमें सबसे बड़ा हिस्सा किसका है? सैलरी का। और सैलरी जो जाती है उसमें स्थापना एवं प्रतिबद्ध मद में सबसे ज़्यादा हिस्सा जाता है। तो प्रतिबद्ध व्यय यानी कमिटमेंट एक्सपेंडिचर में सबसे बड़ा हिस्सा सैलरी का, दूसरा हिस्सा यहाँ पे पेंशन देने का, फिर ब्याज का भुगतान करने का और लोक ऋण अदायगी का चौथा हिस्सा सबसे बड़ा, मतलब सबसे बड़ा, दूसरा सबसे बड़ा हिस्सा पेंशन का, तीसरा सबसे बड़ा हिस्सा लोक ऋण अदायगी का और तीस चौथा सबसे बड़ा हिस्सा ब्याज भुगतान का। तो ये कितना आ रहा है? कितना आ रहा है? एक छियालीस पाँच सौ इकतीस दशमलव आठ छः करोड़ रुपए यहाँ पर कमिटमेंट एक्सपेंडिचर आ रहा है। फिर कुल प्राप्तियाँ, राजस्व प्राप्तियाँ पर पूंजीगत और पूंजीगत प्राप्तियाँ दो अठहत्तर नौ सौ पच्चीस दशमलव सात दो करोड़ रुपए ये होना चाहिए। तो इसमें रेवेन्यू रिसीट कितनी है? दो छब्बीस सात सौ अट्ठानवे दशमलव चार शून्य करोड़। केंद्र से प्राप्त राजस्व कितना है? एक पैंसठ एक सौ बहत्तर दशमलव पाँच एक सौ बहत्तर दशमलव पाँच चार करोड़ रुपए। केंद्र और सरकार से प्राप्त करों में हिस्सेदारी एक एक लाख तेरह हजार ग्यारह दशमलव नौ दो करोड़ रुपए। केंद्र सरकार से प्राप्त ग्रांट कितना है? बहत्तर हजार बावन हजार एक सौ साठ दशमलव छह दो करोड़ रुपए। राज्य के अपने राजस्व में जैसे राज्य का कर राजस्व कितना है? चौवन हजार तीन सौ करोड़ रुपए। राज्य के गैर कर राजस्व सात हजार तीन सौ पच्चीस दशमलव आठ छह करोड़ रुपए। राज्य के कर राजस्व से भिन्न स्रोत कौन से हैं? उसमें सबसे बड़ा स्रोत है वाणिज्य कर। राज्य के कर राजस्व से विभिन्न स्रोत में वाणिज्य कर का हिस्सा सबसे ज्यादा है, कॉमर्शियल टैक्स सबसे ज्यादा यहाँ पे योगदान करता है। दूसरा सबसे बड़ा हिस्सा स्टाम्प और निबंधन शुल्क से, स्टाम्प एवं रजिस्ट्रेशन टैक्स से, फिर परिवहन कर से आता है और फिर आता है यहाँ पर खनन से।
ठीक है, खनन से आता है पैंतीस सौ करोड़ रुपए करीब। और फिर आता है यहाँ पे आपका ब्याज प्राप्तियों से, फिर आता है यहाँ पर भू राजस्व से, इस तरीके से कर यहाँ पर आता है। अन्य मदों से प्राप्तियाँ बाईस सौ इक्कीस करोड़ रुपए। पूंजीगत प्राप्तियों में क्या क्या आता है? उधार और कर्ज की वापसी। पूंजीगत प्राप्तियों में उधार और कर्ज की वापसी जो आती है। और कुल व्यय जिसमें राजस्व व्यय, जिसमें वेतन, सहायक अनुदान, वेतन के अलावा सहायक अनुदान, परिसंपत्तियों के निर्माण, पेंशन, ब्याज भुगतान, ये सब इसमें आ जाएगा। और फिर छात्रवृत्ति, सब्सिडी, आपदा में नगद, वस्तु राहत मद, अनुरक्षण और मरम्मत, अन्य व्यय, पूंजीगत व्यय में क्या आ जाएगा? पूंजीगत परिव्यय, लोक ऋण, कर्जे और उधार, ये सब आ जाएँगे। राज राजस्व बचत यानी राजस्व प्राप्तियाँ माइनस राजस्व व्यय। तो इसमें जो है राजस्व बचत जितनी रेवेन्यू सेविंग्स यानी राजस्व बचत कितना है, यहाँ पे देखिए आंकड़ा लिख भी दिया हमने। वित्तीय वर्ष 2024-25 में ग्यारह सौ इक्कीस दशमलव चार एक करोड़ रुपए का राजस्व बचत रहने का मान अनुमान है, जो सकल राज्य घरेलू उत्पाद यानी कि जीएसडीपी का कुल कितना परसेंट है? 0.11 परसेंट यहाँ पर रेवेन्यू सेविंग है जीएसडीपी की। और वित्तीय वर्ष 2024-25 में उनतीस हजार पिचानवे दशमलव चार दो करोड़ रुपए का राजकोषीय घाटा हुआ है रेवेन्यू डिफिसिट, जो सकल घरेलू उत्पाद का कितना परसेंट है? Revenue deficit percentage of GSDP कितना है? 2.98 परसेंट। ये आंकड़ा जो हाईलाइटेड दिया है ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। ऐसे ही पूछा जाएगा बजट 2024-25 में बिहार के लिए जो रेवेन्यू डिफिसिट रहा है वो कुल बजट का जी मतलब कुल जीएसडीपी का कितना है, बिहार के जीएसडीपी का राजकोषीय घाटा कितना है? 2.98 परसेंट। और पब्लिक डेट यानी लोक ऋण कितना है? लोक ऋण दो लाख सत्तानवे हजार नौ सौ आठ करोड़ रुपए, नौ सौ आठ दशमलव नौ नौ करोड़ रुपए है। ये कितना है? ये जीएसडीपी का है एक तीस दशमलव पाँच एक परसेंट। और यही ऋण 2024-25 के अंत तक कितना रह जाएगा? जीएसडीपी का पैंतीस दशमलव छः सात परसेंट यहाँ पे पब्लिक डेट यहाँ पे रह जाएगा। तो ये यहाँ पे जो जरूरी आंकड़ा है वो हमने आपको बताया। यहाँ पे जरूरी आंकड़ा ये है कि राजकोषीय घाटा जी परसेंटेज ऑफ जीएसडीपी कितना है? 2.98 परसेंट और रेवेन्यू सेविंग कितनी है? 0.11 परसेंट जीएसडीपी की। ये चार्ट जरूरी है, इससे क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार, रुपया कहाँ से आता है? तो बिहार के पास रुपया कहाँ से आता है? चालीस परसेंट, चालीस दशमलव पाँच दो परसेंट यानी सबसे बड़ा जो शेयर है सेंट्रल टैक्सेस में जो राज्य का शेयर होता है वो सबसे बड़ा हिस्सा है इसमें। और फिर ये, ये वाला हिस्सा सेकंड मतलब ये सेकंड लार्जेस्ट ये वाला है, ग्रीन वाला 19.47 परसेंट। ये क्या है? राज्य सरकार के कर राजस्व, राज्य सरकार के यानी states own taxes, states own tax revenue second largest है, सेकंड। और थर्ड क्या है? थर्ड यहाँ पर है केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनुदान यानी कि सेंट्रल असिस्टेंस यानी सेंट्रल से जो ग्रांट और असिस्टेंस आते हैं वो। और फिर चौथा सबसे बड़ा हिस्सा किसका है? लोक ऋण यानी कि पब्लिक डेट, पब्लिक डेट ये फोर्थ लार्जेस्ट है, फोर्थ।
ये two point six three percent क्या है? Two point six three percent है यहाँ पर आपका राज्य का कर भिन्न राजस्व, यानी कि नॉन टैक्स स्टेट्स रेवेन्यू। और रुपया कहाँ खर्चा होता है सबसे ज़्यादा? रुपया सबसे ज़्यादा बिहार सरकार खर्चा करती है यहाँ पे सोशल सर्विसेज में। सोशल सर्विसेज में। सोशल सर्विसेज में बिहार सबसे ज़्यादा पैसा खर्च करती है और फिर बिहार सेकंड नंबर पर खर्चा करता है सबसे ज़्यादा यहाँ पर सामान्य सेवाओं में, यानी कि जनरल सर्विसेज में। जनरल सर्विसेज और सोशल सर्विसेज में सबसे ज़्यादा खर्चा। फिर थर्ड लार्जेस्ट यहाँ पर है इकोनॉमिक सर्विसेज में। इस तरीके से लिखा हुआ है, बाद में यहाँ पे इस तरीके से दिया हुआ है केंद्रीय करों में राज्य का अंश सबसे ज्यादा, फिर राज्य राज्य सरकार कर राजस्व, केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनुदान, फिर लोक ऋण, फिर राज्य का कर भिन्न राजस्व। रुपया कहाँ जाता है? सोशल सर्विसेज में, फिर जनरल सर्विसेज में, फिर इकोनॉमिक सर्विसेज में, लोक ऋण की वापसी में और ऋण और पेशगियों में पांचवें नंबर पर खर्चा होता है। आ, सबसे ज़्यादा एलोकेशन किसको पहुंचा है? परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा एलोकेशन पहुंचा है यहाँ पे शिक्षा विभाग को, सबसे बड़ा एलोकेशन शिक्षा विभाग को, फिर ग्रामीण विकास विभाग को पहुंचा है, फिर यहाँ पे पहुंचा है समाज कल्याण विभाग को और फिर ग्रामीण कार्य विभाग को। ये चार हैं टॉप फोर, इतना काफ़ी है, ठीक है। फिर स्वास्थ्य विभाग को यहाँ पे पांचवें नंबर पर रखा गया है। ये टॉप फाइव विभाग जहाँ पर स्कीम एक्सपेंडिचर, यहाँ पर टोटल बजट की नहीं बात कर रहे हैं, स्कीम एक्सपेंडिचर सबसे ज़्यादा खर्चा शिक्षा विभाग पर, फिर ग्रामीण विकास पर, फिर समाज कल्याण, फिर ग्रामीण कार्य, फिर स्वास्थ्य। राजस्व प्राप्ति से राजस्व को घटाने के बाद अवशेष राशि राजस्व बचत होती है। राजस्व प्राप्ति से राजस्व व्यय को घटाने के बाद प्राप्त जो राशि राशि होती है उसको रेवेन्यू सेविंग्स बोलते हैं, यानी राजस्व बचत बोलते हैं। और ये कितनी है? ये इतनी है ग्यारह सौ इक्कीस दशमलव चार एक करोड़ रुपए। राजस्व अधिशेष का उपयोग भौतिक अवसंरचना, भौतिक अधिसंरचना में निवेश या सड़क, भवन, बिजली, विद्यालय, स्वास्थ्य केंद्र, सिंचाई योजनाओं के लिए होता है। हमने कैसे निकाला राजस्व व्यय जो है, राजस्व व्यय ये है दो पच्चीस छह सौ छिहत्तर दशमलव नौ नौ करोड़ रुपए। और राजस्व प्राप्ति कितनी? दो छब्बीस सात सौ सत्तान, दो सात सौ अट्ठानवे दशमलव चार शून्य करोड़ रुपए। अब इसी से जो हमने माइनस कर दिया वही यहाँ पे निकल आया है रेवेन्यू सेविंग्स। राजकोषीय घाटा में क्या होता है? कुल व्यय से राजस्व प्राप्तियों, ऋणों की वसूली और ऋणों की वापसी को घटाने के पश्चात जो राशि बचती है उसे राजकोषीय घाटा यानी रेवेन्यू डेफिसिट कहा जाता है। रेवेन्यू डेफिसिट जीएसडीपी का कितना परसेंट निकला है? 2.98 परसेंट। पूंजीगत परिव्यय की बात करें तो संपत्तियों के सृजन सुदृढ़ीकरण पर जो राशि व्यय की जाती है उसे पूंजीगत परिव्यय बोलते हैं, यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर बोलते हैं। कैपिटल एक्सपेंडिचर उनतीस उनतीस हजार दो सौ सत्तावन दशमलव तीन एक करोड़ रुपए खर्चा होगा।
मतलब ये 2023-24 में इतना खर्चा किए जाने का अनुमान था और इसमें आ, कितना हो गया है? उनतीस हज़ार चार सौ पंद्रह दशमलव नौ एक करोड़ रुपए यहाँ पे खर्चा होगा। किसी भी राज्य की या देश की फ़िज़िकल हेल्थ इस बात पर भी डिपेंड करती है कि अपनी फ़िज़िकल पॉलिसी में वो किस तरीके से डेट मैनेजमेंट करते हैं। तो डेट मैनेजमेंट अच्छे तरीके से हो रहा है बिहार राज्य में, ऐसा कहा गया है, क्योंकि बिहार राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम, बिहार का जो एफआरएमबी एक्ट है, ये कब आया था? 2006 में आया था। ट्वेल्थ फाइनेंस कमीशन के रिकमेंडेशन पर 2006 में बिहार ने अपना एफआरएमबी एक्ट लागू किया था। अलग अलग स्टेट्स ने किया है, जैसे 2005 में शायद किया है उत्तराखंड ने। बिहार का एफआरएमबी एक्ट जो है 18 फरवरी 2006 से लागू माना जाता है। ये एक स्टैटिक फैक्ट के रूप में ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। हालाँकि जो राज्यपाल ने एसेंट दिया था एक अप्रैल 2006 को दिया था, लेकिन इसको 18 फेब 18 फेब 2006 से लागू माना जाता है बिहार के एफआरएमबी एक्ट को। राजकोषीय घाटे के अंतर्गत ही ऋण लिया जाना होता है। ऋण की अधिसीमा भारत सरकार द्वारा तय की जाती है, जो अभी तक अधिसूचित नहीं की गई है। 2024-25 का सकल राज्य घरेलू उत्पाद, जिसका आधार वर्ष 2011-12 है, मतलब जीएसडीपी बेस ईयर के आधार पर 2011-12 के आधार पर नौ लाख छिहत्तर हज़ार पाँच सौ चौदह करोड़ रुपए की है बिहार की जीएसडीपी। और जीएसडीपी पर जो ऋण है, जो पब्लिक डेट का परसेंटेज है बिहार की जीएसडीपी पर, ये अभी तो thirty point five one percent है और जो है लास्ट ईयर कितना था? लास्ट ईयर था thirty one point two seven percent. राजकोषीय प्रबंधन की बात करें तो बिहार राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन नियमावली 2022 अधिसूचित की गई है। इसमें इसमें थ्री तीन परसेंट की यहाँ पर फाइनली यहाँ पे दर निर्धारित की गई है। मतलब राजकोषीय घाटा कितना अधिकतम रह सकता है? थ्री पॉइंट ज़ीरो परसेंट। राजकोषीय घाटा आया कितना है इस साल? Two point nine eight percent आया, यानी कि तीन परसेंट से कम है। तो इसी वजह से यहाँ पर बिहार सरकार क्लेम कर रही है कि इनकी फ़िज़िकल हेल्थ अच्छी है। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए खंडांकित राशि, ये वह राशि होती है जो अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजातियों के समुदाय के लाभ के लिए ही खर्चा की जाती है। अन्य लाभ में इसका खर्च नहीं किया जा सकता है, अन्य मतलब अन्य किसी मद में इसका खर्च नहीं किया जा सकता है। दो हज़ार चौबीस पच्चीस में अनुसूचित जातियों के लिए विशेष घटक योजना के अंतर्गत सत्रह हज़ार उनचास दशमलव सात शून्य करोड़ रुपए की राशि प्रावधानित की गई है। दो हज़ार चौबीस पच्चीस में अनुसूचित जनजातियों के लिए विशेष विशेष घटक योजना के तहत चौदह सौ तैंतालीस दशमलव नौ पाँच करोड़ रुपए की राशि यहाँ पर प्रावधानित की गई है। शिक्षा विभाग के लिए बावन बावन हज़ार छः सौ उनतालीस दशमलव शून्य तीन करोड़ रुपए का बजट पास किया गया है, जिसमें राजस्व मद में पचास हज़ार छः सौ नब्बे दशमलव आठ एक करोड़ रुपए और पूंजीगत मद में उन्नीस सौ अड़तालीस दशमलव दो दो करोड़ रुपए प्रस्तावित हैं। तो मतलब ज़्यादातर खर्चा यहाँ पर किया जाएगा शिक्षा विभाग में टीचर्स को सैलरी देने में, पेंशन देने में, इन सब में। स्वास्थ्य विभाग की बात करें तो इतनी राशि गई है। राशि एकदम से ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, परसेंटेज वाइज जो मैंने बताया उतना ही काफ़ी है। जैसे ये परसेंटेज स्कीम एलोकेशन में, ये स्कीम एलोकेशन में बाईस दशमलव दो शून्य परसेंट ये शिक्षा विभाग को, फिर ग्राम विकास को, फिर समाज कल्याण विभाग को, फिर ग्रामीण कार्य विभाग को और फिर स्वास्थ्य विभाग को, इस तरीके से। राज्य की वित्तीय स्थिति बेहतर है जो कि निम्नलिखित राजकोषीय उपलब्धियों द्वारा प्रदर्शित हो रही है। 2022-23 में राजकोषीय घाटा सकल सकल घरेलू उत्पाद का पाँच दशमलव नौ सात प्रतिशत यहाँ पे रहा था, जो तीन दशमलव पाँच प्रतिशत की निर्धारित अधिसीमा से अधिक था। इस वृद्धि के कारण 2022-23 में ब्याज रहित ऋण में चौरासी सौ पचपन दशमलव आठ पाँच करोड़ रुपए प्राप्त होना हुआ था और पूर्व वर्षों के उच्चंत लेखा का समेकित निधि में सामंजन होना आदि इस वजह से ये कम हुआ है। मतलब ये कह रहे हैं कि 2022-23 में सरकार ने कर्ज ज़्यादा लिया था, इस वजह से ये राजकोषीय घाटा अधिक हो गया था। राजकोषीय घाटा पाँच दशमलव नौ सात परसेंट यहाँ पर पहुँच गया था दो हज़ार बाईस तेईस में। बाईस तेईस के अंत में लोक ऋण इतने रुपए रहा था जो सकल घरेलू उत्पाद का बत्तीस दशमलव तीन दो परसेंट था। वहीं मार्च इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस के अंत तक लोक ऋण और अन्य दायित्व सहित कुल देनदारी कितनी थी? जीएसडीपी की मतलब जीएसडीपी कितने परसेंट हो गई थी? थर्टी नाइन पॉइंट ज़ीरो तीन परसेंट। और ये पंद्रहवें वित्त आयोग द्वारा निर्धारित अधिसीमा जो है फोर्टी पॉइंट एट परसेंट के अधीन रही थी। दो हज़ार बाईस तेईस में ब्याज भुगतान कुल राजस्व प्राप्ति का आठ दशमलव सात नौ परसेंट रहा था। बता रहे राज्य में वाहनों की बिक्री और निबंधन से उत्तरोत्तर कर वृद्धि हुई है। 2022-23 में 3000 करोड़ रुपए का वार्षिक लक्ष्य के विरुद्ध ज़्यादा यहाँ पे राजस्व संग्रहण किया गया था। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन और निबंधन में, वाहन रजिस्ट्रेशन में जो है तीन हज़ार करोड़ रुपए के लक्ष्य से ज़्यादा यहाँ पे राजस्व संग्रहण किया गया था। इसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे बिहार बजट भाषण 2024-25 संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। आईएमएफ के आकलन के अनुसार वैश्विक स्तर पर आर्थिक वृद्धि दर 2022-23 में तीन दशमलव एक प्रतिशत रही थी, जबकि देश की अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर सात दशमलव दो चार परसेंट रही थी राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के आंकड़ों के अनुसार। इस अवधि में बिहार की अर्थव्यवस्था दस दस दशमलव छह चार प्रतिशत की वृद्धि के साथ काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है, जो कि एक बड़ी उपलब्धि है। बिहार की ये वृद्धि देश की अन्य राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से अधिक है, जबकि दस दशमलव दो प्रतिशत के साथ असम दूसरे स्थान पर और नौ दशमलव दो प्रतिशत के साथ दिल्ली तीसरे स्थान पर है। मतलब सारे स्टेट्स में सबसे ज़्यादा जो है जीएसडीपी ग्रोथ किसने शो की है? बिहार ने। विगत वर्ष एक दशक में विगत एक दशक में सकल घर, राज्य घरेलू उत्पाद के आकार में डेढ़ गुना से अधिक वृद्धि दर्ज की गई है। यानी कि बिहार का जीएसडीपी जो है एक पिछले एक दशक में 1.5 पर मतलब डेढ़ गुना हो गया है 1.5x हो गया है। आधार वर्ष 2011-12 के स्थिर मूल्य पर वर्ष 2012-13 में दो दशमलव पाँच सात लाख करोड़ रुपए की जीएसडीपी थी बिहार की, लेकिन बाईस तेईस में चार दशमलव चार दो लाख करोड़ रुपए की ये हो गई है।
औद्योगिक क्षेत्र में राज्य सरकार के अनेक नीतिगत हस्तक्षेपों से जैसे कि निवेश प्रोत्साहन नीति, स्टार्टअप नीति का प्रभाव राज्य के निर्माण क्षेत्र में देखने को मिला है और इस तरीके से चार गुना लगभग यहाँ पर उद्योग क्षेत्र बढ़ गया है, ऐसा कहना है। तो पिछले एक दशक में चार गुना यहाँ पर राज्य के विनिर्माण क्षेत्र में वृद्धि देखने को मिली है। बिहार में परिवहन और संचार के क्षेत्र का आकार बीस हज़ार तीन सौ बहत्तर करोड़ रुपए से बढ़ करके दस सालों में कितना हो गया है? छियालीस हज़ार सात सौ उनतीस करोड़ रुपए का हो गया है। दो गुना से अधिक वृद्धि दर्ज की गई है। पशुपालन प्रक्षेत्र का आकार बारह बारह हज़ार पाँच सौ पच्चीस करोड़ रुपए से बढ़ करके अट्ठाईस हज़ार छः सौ इक्कीस करोड़ रुपए हो गया है। मत्स्य पालन क्षेत्र भी बढ़ा है यहाँ पर, ठीक है। दो गुनों से अधिक वृद्धि यहाँ पर पिछले दस वर्षों में हुई है। अद्यतन उपलब्ध प्रतिदर्श निबंध प्रणाली यानी एसआरएस के आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2015-17 और 2018 से 20 के बीच मातृ मृत्यु दर में बिहार में सैंतालीस अंकों की गिरावट दर्ज की गई है। राष्ट्रीय स्तर पर यह गिरावट 25 अंक की रही है। ज़ाहिर सी बात है कि बिहार में ज़्यादा रहा था यहाँ पे एमएमआर तो ज़्यादा ही यहाँ पे वृद्धि हुई, मतलब ज़्यादा ही गिरावट आई क्योंकि पहले ही एमएमआर काफ़ी ज़्यादा था बिहार में। इस प्रकार बिहार में मातृ मृत्यु दर की गिरावट औसत स्तर से बेहतर है, राष्ट्रीय औसत से बेहतर है। मातृत्व स्वास्थ्य में सुधार किसी भी राज्य के लिए राज्य के लिए बेहतर लोक सेवाओं का आईना होता है। संस्थागत प्रसव के मामले में जहाँ बिहार 2005-6 में 5-6 से 2019-20 की अवधि में लगभग छप्पन दशमलव तीन प्रतिशत अंकों की वृद्धि हुई है। शिक्षा के क्षेत्र में प्राथमिक, उच्च प्राथमिक और माध्यमिक स्तरों पर ड्रॉप आउट में भारी गिरावट दर्ज की गई है। स्कूल ड्रॉप आउट्स बहुत कम हुए हैं बिहार में। स्कूल ड्रॉप आउट्स की प्रतिशतता में कमी तीनों ही स्तर पर देखी गई है, प्राथमिक शिक्षा में, उच्च प्राथमिक में यानी कि हायर सेकेंडरी में और माध्यमिक स्तर पर। हर घर नल का जल योजना के सफल क्रियान्वयन के परिणाम स्वरूप नल का जल आच्छादन वर्ष 2015 के मात्र दो प्रतिशत से बढ़कर अब लगभग शत प्रतिशत यहाँ पे हो गया है। और भारत सरकार के जल शक्ति मंत्रालय के अधीन जल जीवन सर्वेक्षण रैंकिंग में देश के शीर्ष पाँच जिलों में बिहार के चार ज़िले आते हैं, समस्तीपुर, शेखपुरा, सुपौल और बांका। नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार बिहार की आर्थिक सामाजिक क्षेत्रों में नीतिगत सुधार के फलस्वरूप वर्ष 2015-16 का बहुआयामी निर्धनता सूचकांक इक्यावन दशमलव आठ नौ प्रतिशत से घट करके दो हज़ार उन्नीस से इक्कीस में तैंतीस दशमलव सात नौ प्रतिशत हो गया है। यह आंकड़ा आपसे पूछा जा सक पूछा जा सकता है क्योंकि यूकेपीएससी का भी जो पेपर हुआ था उसमें यही आंकड़ा पूछा गया था। यूकेपीएससी का पेपर हुआ था पंद्रह जुलाई को, उत्तराखंड पीसीएस का प्रीलिम्स हुआ था, उसमें पूछा गया था कि आ, मतलब इसी आंकड़ों में 2019 से 21 के बीच उत्तराखंड में ये आ, कह सकते हैं MPI multi dimensional poverty index कितना परसेंट रह गया है। बिहार में 33.79 परसेंट। और पहले कितना था 2015-16 में, ये इक्यावन दशमलव आठ नौ परसेंट था। गरीबी दर में गिरावट दर्ज करने वाले राज्यों में बिहार सर्वोपरि है। इस अवधि में बिहार में गरीबी दर में अठारह दशमलव एक तीन प्रतिशत अंकों की गिरावट दर्ज की गई है। पूरे देश में मात्र आठ दशम, नौ दशमलव आठ नौ परसेंट की गिरावट दर्ज की गई है। और कितने लोग गरीबी रेखा से बाहर आए हैं? दो दशमलव दो पाँच करोड़ लोग गरीबी रेखा से बाहर आए हैं। ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए राज्य सरकार ने चतुर्थ कृषि रोड मैप लागू किया है, जिसकी अवधि कितनी है? 2023 से 28 है। ध्यान रखिएगा, कृषि रोड मैप की अवधि 2023 से 28 है, इसको स्वयं द्रौपदी मुर्मू जी ने लॉन्च किया था। कृषि क्षेत्र में खाद्यान्न का रिकॉर्ड उत्पादन करने के लिए एक सौ सत्तानवे दशमलव तीन छह लाख मीट्रिक टन उत्पादन करने के लिए भारत सरकार के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा बिहार को प्रतिष्ठित एग्रीकल्चर लीडरशिप अवार्ड्स द्वारा सम्मानित किया गया था। सूचना प्रौद्योगिकी के प्रभावी उपयोग और राज्य में IT ITES और ईएसडीएम उद्योगों के विकास के लिए अनुकूल वातावरण तैयार करने के लिए देश में IT, ITES और ईएसडीएम कंपनियों के लिए शीर्ष निवेश गंतव्य के रूप में बिहार को बिहार आईटी पॉलिसी 2024 लागू की गई है। ये नीति पाँच वर्षों के लिए लागू रहेगी। ये मुख्य उद्देश्य आईटी प्रक्षेत्र में युवाओं के लिए लाभ लाभकारी रोज़गार अवसर सृजित करना, रोज़गार की क्षमता को बढ़ाना, एक स्थायी कौशल पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करना, ये सब शामिल है। आईटी का मतलब यहाँ पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है। आईटीईएस का मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इनेबल्ड सर्विसेज़ और ईएसडीएम का यहाँ पर मतलब है electronic systems and design manufacturing companies, electronic systems and design manufacturing companies. राज्य के अपने कर राजस्व के अंतर्गत वाणिज्य कर विभाग ने जीएसटी सहित 2022-23 में पैंतीस हज़ार आठ सौ सत्तासी करोड़ रुपए के लक्ष्य की तुलना में चौंतीस हज़ार दो सौ उनहत्तर दशमलव चार तीन करोड़ रुपए का लक्ष्य कर संग्रहण किया है, जो मतलब सौ परसेंट से करीब ये चार दशमलव पाँच एक परसेंट पीछे रह गए। Ninety five point four nine percent लक्ष्य हासिल कर लिया। राज्य के आर्थिक विकास को सुदृढ़ और समावेशी बनाने के लिए वर्ष 2024-25 के कुल बजट का लगभग तिरसठ दशमलव छः चार छः प्रतिशत राशि विकास मूलक मदों में कर्णांकित किया गया है। विकसित बिहार कार्यक्रम के अंतर्गत 2015-20 में सात निश्चय फ़र्स्ट और 2020 से 25 की अवधि के लिए सात निश्चय टू योजना को संपूर्ण राज्य में लागू किया जा रहा है। सात निश्चय फ़र्स्ट के अंतर्गत आरक्षित रोज़गार, महिलाओं का अधिकार और हर घर बिजली निश्चय के लक्ष्य प्राप्त किए जा चुके हैं। तो सात निश्चय वन के तहत जो आरक्षित रोज़गार, महिलाओं का अधिकार जो है और हर घर बिजली निश्चय के लक्ष्य प्राप्त किए जा चुके हैं। तो सात निश्चय के दो लक्ष्य प्राप्त किए जा चुके हैं, ध्यान रखिएगा। ऐसे पूछ सकते हैं कि कौन से लक्ष्य प्राप्त हो चुके हैं। Smart meter smart prepaid meter installation में बिहार राज्य पहले स्थान पर है। ये हमने कई बार करंट अफेयर में भी करवाया। सात निश्चय टू के अंतर्गत वित्तीय वर्ष चौबीस पच्चीस में कुल पाँच हज़ार चालीस करोड़ रुपए का प्रावधान इसमें किया गया है। बिहार सरकार की महत्वाकांक्षी परियोजना जीविका बिहार में महिलाओं के विकास, सशक्तिकरण और ग्रामीण गरीबी के उन्मूलन हेतु कार्यरत है। वर्ष 2024-25 में एक दशमलव शून्य तीन लाख नए समूहों का गठन किया जाना प्रस्तावित है। वित्तीय वर्ष 2025 24-25 में नवगठित जो एसएचजी है उनको जीविका, जीविकोपार्जन संवर्धन हेतु डेढ़ सौ करोड़ रुपए का लोकेशन किया गया है।
जीविका दीदियों द्वारा लगभग 2000 नए ग्राहक सेवा केंद्र खोले जाने का लक्ष्य है। चार लाख जीविका दीदियों को बीमा से आच्छादित करने का लक्ष्य रखा गया है। एक करोड़ चार लाख जीविका दीदियों को बीमा से आरक्षित कर आच्छादित करने का लक्ष्य रखा गया है। महिलाओं द्वारा पचासी जैविक खेती क्लस्टर विकसित किए जा रहे हैं। जीविका दीदी की रसोई खोलने का लक्ष्य पचास, दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक। पैंतीस हज़ार युवाओं को प्रशिक्षित कर उन्हें नियोजित, स्वनियोजित करने का लक्ष्य रखा गया है। दो हज़ार चौबीस पच्चीस में जीविका द्वारा राज्य के बाहर दो केंद्र खोले जाएँगे। बिहार प्रवासी संसाधन केंद्र दिल्ली में और बेंगलोर में स्थापित किए जाने का लक्ष्य रखा गया है। मतलब ये एक्चुअली कर लिया गया है, ये टारगेट अचीव कर लिया गया है। बिहार प्रवासी संसाधन केंद्र दिल्ली में और बेंगलोर में है। महिला सशक्तिकरण के अंतर्गत नगर निगम पटना में स्लम में रह रही महिलाओं के उद्यमिता बढ़ावा देने के लिए स्वच्छांगिनी परियोजना का शुभारंभ किया गया। तो स्वच्छांगिनी प्रोजेक्ट किससे एसोसिएटेड है? महिलाओं की उद्यमिता संवर्धन के लिए, एंटरप्रेन्योरशिप प्रमोशन अमंग वुमेन, और खासकर जो पटना में स्लम में रह रही महिलाएँ उनके लिए है। परियोजना का मुख्य लक्ष्य इन महिलाओं को उद्योग से जोड़कर उनको स्वरोजगार स्वरोजगार का अवसर देना है और चहुमुखी विकास प्रेरित करना है। पूर्व में राज्य में छह सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल थे, तेरह सरकारी मेडिकल कॉलेज खोले गए हैं और अस्पताल चल रहे हैं, पंद्रह नए मेडिकल कॉलेज और अस्पताल स्वीकृत किए गए हैं। तो पहले छह थे, अब तेरह नए सरकारी, मतलब तेरह हैं कुल मिलाकर के सरकारी मेडिकल कॉलेज और अस्पताल। श्री कृष्ण मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल मुजफ्फरपुर के परिसर में टाटा मेमोरियल अस्पताल मुंबई के सहयोग से होमी भाभा कैंसर अस्पताल और रिसर्च सेंटर स्थापित किया गया है। फिर बाद में इसमें बताया गया कि आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन जन आरोग्य योजना के लाभार्थियों को चयनित किया जा रहा है 2011 के सेंसस के डेटा के आधार पर। मुख्यमंत्री नारी शक्ति योजना अंतर्गत सिविल सेवा प्रोत्साहन राशि, इस योजना के तहत संघ लोक सेवा आयोग नई दिल्ली और बिहार राज्य लोक सेवा आयोग पटना द्वारा आयोजित सिविल सेवा प्रतियोगिता परीक्षाओं के प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाली महिला अभ्यर्थी को मुख्य परीक्षा की तैयारी हेतु मतलब यूपीएससी करेंगे अगर मेंस और इंटरव्यू की तैयारी तो एक लाख रुपए और bpsc करेंगे तो पचास हजार रुपए यहाँ पर मिलते हैं बिहार सरकार की तरफ से मुख्यमंत्री नारी शक्ति योजना के अंतर्गत। वर्ष 2023 में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा कुम्हरार पटना स्थित पंचशील विद्यालय में कुल पाँच एकड़ में बापू परीक्षा परिसर का निर्माण किया गया था, जिसमें एक साथ बीस हजार से अधिक परीक्षार्थियों के बैठने की क्षमता है। तो बापू परीक्षा परिसर कहाँ पे है? कुम्हरार पटना में। ज्ञान भवन पटना में तेरह चौदह दिसंबर को बिहार बिजनेस कनेक्ट 2023 का आयोजन किया गया था, जिसमें देश विदेश से 600 निवेशकों ने भाग लिया था। प्रमुख कंपनी और उद्योग विभाग के बीच प्रमुख कंपनी और उद्योग विभाग बिहार के बीच यहाँ पर निवेश प्रस्ताव और कई समझौते किए गए थे। बिहार लॉजिस्टिक्स पॉलिसी 2023 का लोकार्पण किया गया था, ये सब कहा गया है। पटना के बिहटा स्थित सिकंदरपुर औद्योगिक क्षेत्र में प्लग एंड प्ले शेड का उद्घाटन किया गया था। तो पटना के बिहटा में सिकंदरपुर औद्योगिक क्षेत्र में प्लग एंड प्ले शेड का उद्घाटन किया गया था। हाथों और औजारों की मदद से काम करने वाले कारीगरों और शिल्पकारों की सहायता के उद्देश्य से सत्रह सितंबर 2023 को पीएम विश्वकर्मा योजना का शुभारंभ किया गया था। अट्ठारह व्यवसायों को इसमें शामिल किया गया है। अब पीएम विश्वकर्मा पर अलग से मैंने वीडियो भी दिया है आपको पेड ग्रुप वालों को टेलीग्राम में, आपने देख लिया होगा, नहीं तो आगे अभी जोड़ देंगे इसको आगे क्लासेस में।
मुख्य ये जो है ना प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना बहुत एक्सपेक्टेड है। सेवेंटी bpsc वाले इसको ज़रूर देखिएगा, सेवेंटी वन वाले भी देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। बिहार राज्य के लिए चतुर्थ कृषि रोड मैप का शुभारंभ माननीय द्रौपदी मुर्मू द्वारा 18 अक्टूबर 2023 को किया गया था। इसमें कितने राशि का प्रावधान है? एक लाख बासठ हज़ार दो सौ अड़सठ दशमलव सात आठ करोड़ रुपए का सैद्धांतिक स्वीकृति इसको मिल चुकी है। बिहार राज्य की अर्थव्यवस्था का विकास कृषि के विकास पर निर्भर है। राज्य की छिहत्तर परसेंट आबादी कृषि कार्यों में संलग्न है। ये फिगर ज़रूरी है, स्टेटमेंट में आ सकता है। चार स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन bpsc बना रहा है आजकल। छिहत्तर परसेंट आबादी कृषि कार्यों पर आश्रित है। कृषि क्षेत्र के समेकित विकास के लिए राज्य सरकार ने वर्ष 2008 से लगातार कृषि रोड मैप लागू किया था। 2008 से 12 तक प्रथम रोड मैप, 2012 से 17 तक द्वितीय, 17 से 23 तक जो है तृतीय था और जो है चौथा है 2027 से 28 तक। पान विकास के लिए बिदुपुर वैशाली में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित किए जाने की स्वीकृति दी गई है। बिदुपुर वैशाली में पान का बीटल लीफ का सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनेगा। बिहार मोटे पोषक अनाज मूल्य श्रृंखला के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस केंद्र संचालन और शोध कार्य हेतु कृषि विभाग बिहार सरकार के साथ इक्रीसैट हैदराबाद और राजेंद्र प्रसाद कृषि केंद्रीय विश्वविद्यालय कृषि केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय पूसा समस्तीपुर के साथ काम कर रहा है। बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर भागलपुर के साथ काम कर रहा है। गया ज़िले में बारह चट्टी प्रक्षेत्र पर भूमि और जल संरक्षण का मॉडल प्रदर्शन केंद्र की स्वीकृति मिल गई है। भूमि एवं जल संरक्षण का मॉडल प्रदर्शन केंद्र कहाँ बनेगा? गया ज़िले के बारह छट्टी में। बीज के क्षेत्र में बिहार को आत्मनिर्भर बनाने के लिए 102 करोड़ रुपए की लागत से 100 सीड हब विकसित किए जाएँगे। राज्य सरकार द्वारा गंगा नदी के दोनों किनारों के तेरह जिलों में जैविक कॉरिडोर की स्थापना की गई है। तो गंगा किनारे जो ज़िले हैं, ठीक है, गंगा गंगा नदी के दोनों किनारों के तेरह जिलों पर जैविक कॉरिडोर बनाए जा रहे हैं। कृषि रोड मैप के माध्यम से दुग्ध, अंडा, मांस उत्पादन में लगातार बढ़ोतरी हासिल की जा रही है। सौ प्रथम वर्गीय पशु चिकित्सालय सह आवास निर्माण की स्वीकृति दे दी गई है। बिहार में प्रति व्यक्ति वर्ष मत्स्य की उपलब्धता छः दशमलव छः चार किलोग्राम है और नवंबर माह तक पाँच दस पाँच five point nine three lakh metric ton मछली का उत्पादन हुआ था। वित्तीय वर्ष 2023-24 में मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के अंतर्गत मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना की शुरुआत की गई थी। बिहार बजट में सरकार की प्राथमिकताएँ नियुक्ति रोज़गार पहली, फिर महिला सशक्तिकरण, फिर विभिन्न वर्गों का कल्याण, स्वास्थ्य प्रक्षेत्र, शिक्षा प्रक्षेत्र यानी कि एजुकेशन सेक्टर, हेल्थ सेक्टर, कृषि और ग्रामीण विकास, उद्योग और उद्यमिता विकास, पर्यावरण संरक्षण और हरित विकास। बिहार बजट यहाँ से खत्म होता है। अब बिहार इकोनॉमिक सर्वे हम देखेंगे आगे क्लासेस में।